आज हम करेंगे comparison of fraction तो दू fraction को आप कैसे compare करोगे आपको बताना कि कौन सी fraction बढ़ी है और कौन सी fraction जो है वो छोटी है इसके लिए हमारे पास जो method है that is very simple आप इनको cross multiply किजी 4 को 5 से 4 5s are 20 और 6 को 5 से करिए 6 5s are 30 देखिया पहले आपने कभी ऐसे निकरना कि 6 को पहले 5 से करके यहां लिख दिया 4 को 5 से करके यहां लिख दिया चिक है पहले ऐसे 4 को 5 से ऐसे ही multiply होगा फिर यह अब देखिए which is greater 20 बढ़ा है या 30 आपकोर्स 30 बढ़ा है तो मतलब यह वाली fraction बढ़ी हो गई यहां हम लगाएंगे greater का sign चिक है जी I hope this question is clear to everyone thank you so much